हेलो दोस्तों नमस्कार, MCC Classes में आपका स्वागति सांति हो, आज हम देखने वाले हैं आपका Lucent, है ना, जैसे कि आपने Thumbnail में देखा हैं दोस्तों, दिवस आज पढ़ने वाले हैं, आपने कमेंट किया था, उसी आधर पर मैं पढ़ा रहा हूं दोस्तों, विविद का च इस तरह से जो तैयरी चलते हैं, इसको चलने दें, बागी बात करते हैं, Lucent का, तो Lucent का मैं बता दोस्तों, विविद वाला जो चेप्टर आता है, विविद वाला जो कि लास्ट में आता है आपका, यह मैं पढ़ाना जा रहा हूं दोस्तों, दिवस, ठीके, आपको एक एक आपको इस बुक में भी मिल जाए, इसमें पेज नमबर 299 दे रखा है, टोपिक नमबर 25 दे रखा है, जिसमें आपके दिवस हैं, ठीके, आज जनवरी और फरवरी में ले रहा हूं दोस्तों, क्योंकि छोटे-छोटे हैं, आपको आसनी से याद हो जाएंगे, एक दिवस पूरा एक्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, इसलिए पूरा कंप्रिट करके रखें इस चीज को, ठीक, तो ये लुसेंट बिलकुल आप देख सकते हैं, इसका पढ़ने वाले, तो आईए स्टाट करते हैं, सबसे पहले बता दो दोस्तों, अपन जो पढ़ेंगे, वो मो किक ट्रिक, ठीक है, मेरे द्वारा ये बताई जा रही ही, दोस्तों, बात करता हूँ, टेलिग्राम चैनल तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है, और एक कोशन में लास्ट में पूछूँँगा, जिसका अंसर आपको देना है, जो अच्छा देगा दोस्तों, अच्छे तरह के से उस चीज को समझाएगा, मतलब, कमेंट में उसको हम, यहाँ पर नाम लोंका दोस्तों, ठीक है, बात करते हैं, इस चीज की, ठीक है, अब स्टाट करते हैं, ठीक, तो MCC क्लासेज व्यावरा आप सर्च कर सकते हैं, टेलिग्राम चैनल पे, य आजाएए दोस्तों, जनवरी महाँ पे, ठीक है, अब जनवरी महाँ के दिवस पढ़ना है, अपने को, ठीक, यह ट्रिक के माध्यों से पढ़ेंगे, मोकिक ट्रिक है, जिसका नाम में ने दिया है, अच्छे से समझना इस चीज को, दोस्तों, बात करते हैं, सबसे पहले, यूँस करूँगा, मोकिक वाली, बुरा नी लगना चीज़ती, तो किसी का नाम आजा, इसमें तो बुरा लग जाए आपको, बात करते हैं, पहला जो आता है, लुईस ब्रेल दिवस, ठीके, अब लुईस ब्रेल दिवस, थीके, अब लुईस ब्रेल दिवस, याने की ब्र सारे की जर्वत से इसे हाथ करके तो उसीς से आपको याद रखा लूना किती वह उंगली दिखाते हैं चार उंगली दिखाते हैं तो इन दिवस कं मनाया 4 जनवरी, चार उंगली दिखाई तो, फिर आता है प्रवासी भारती दिवस ठीक है अब बात करते हैं प्रवासी की प्रवासी जो भारे रहे उनकी बात करें पने इंडिया ने तो प्रवासी यह नहीं कि भारत में क्या है कोई प्रवासी नहीं नो प्रवासी क्या आज रखना है नो प्रवासी तो नो प्रवासी आ मनाया गया कि प्रवासी भारती दिवस नो जन्वरी तो नो प्रवासी कहा है दोस्तों भारत में नो प्रवासी कहा है भारत में तो नो जन्वरी होगी आपका लुइस ब्रेल चार जन्वरी होगी आपका बताया मैंने फिर आता है विश्व हिंदी दिवस ठीके विश्व कि 10 जनवरी क्या है दोस्तों हिंदी दिवस लेकिन कौन सा ये विश्व हिंदी याने कि 10 चक्कर लगाएंगे हम किसके लिए हिंदी के लिए क्या लगाएंगे विश्व में तो विश्व में हम 10 चक्कर लगाएंगे किसके लिए हिंदी के लिए 10 चक्कर ठीक है तो 10 जनवरी क लगवाएंगे हिंदी के लिए विश्यू के ठीक फिर आता है राष्टी युव दिवस ठीके राष्टी युव दिवस मनाया आपने बारा जनवरी कैसे यह मनाते स्वामी वेकानन ची हमारे उनके याद में उनके जन्म दिवस के रूप में हम राष्टी युव दिवस मनाते 12 जनवरी ठीक है तो 12 लोग खड़ा जाते हैं कुछ हो जाता है तो कितम यूऻ खड़ा बारा एक हम आपके शाहिए ठीक है इस टाइप से वह याद रखना राश्टी यूऻ दिवस आपका 12 जनवरी फिर आता है थल सेन दिवस थल सेन दिवस आपका कम मनाया 15 जनवरी के दिन थल सेना दिवस मनाया ठीक है इसको मैं आपको बताऊंगा एक चीज़ और ताकि थल सेना जल सेना और आपका नेवी जो वायु सेना तीनों याद हो जाए फिर आथा भारती परियतन दिवस भारत परियतन दिवस कम मनाया 25 जैनवरी समझना रिलेट करके पड़ा रहाओ में फ कोई ना कोई परोग्राम होता है अपने शेर में ठीक है अपने कस्बे शेहर गाओं में होता एक नीट कुल में भी अपने नुफती बढ़ में आप झाल या तो उसके एक दिन पेले से ही वहाँ पे कुछना-कुछ सफाई या फिर खिर शे कुछ चीज उसमें आपे जो प् उस चीज की चलती है तो तेयारी चलती ही तो क्या हो गया दोस्तों यह तेयारी देखो 26 जनवरी की दिन तो गनतनता दिवास है लेकिन एक दिन पहले क्या है यहां पर 25 जनवरी आ गया तो 25 जनवरी की दिन क्या कि आपने भारत परेट अंदिवास यानिकि ऐसा भी होता है कि ये से NCC की परेट होती ही दोस्तों यह आपने देखा होंगा यह आपके AACC लिए रख्यो तो उसमैं भी फूआ क्या होता ही प्रोग्राम होता है तो NCC में क्या होता है किजाते हैं दोस्तों यहां ततानात्य दिवस मनाते हैं तो दोस्तों क्या हो गया इस बार इसा हुआ कि में भैट गया हूं पैर कुर्सि लगा इंदरा तो इसका आपको नाम लिखना है क्या लिखना है और उस से 10 रुपए एक व्यक्ति एंट्री आपके फीस लगेगी अब एंट्री जो फीस लगरी दोस्तों 10 रुपए लग रही है ठीक है तो क्या हो रहां सीमा शूलक यानि अंदर जाने का आपके लिए क्या लगँ अपके लिए शुलक लगँ तो सीमा शुलक लगएगा मिरे पास पैसे आँगे को पर्यटन ठीक है थलसेना 15 जनवरी होता है फिर आता है शहीद दिवस शहीद दिवस दोस्तों 30 जनवरी की दिन मनाते हैं क्या मनाते हैं शहीद दिवस मनाते हैं ठीक है अब समझना दूसरा आता है कुष्ट निवारन दिवस यहने कि जब कुष्टो का निवारन हो जाता है दोस्तों कुष्टों का निवारान होने के बाद के दोस्तों सरवूदे होता है किया होता है तो यह तीनों ही दिवस्त को मनाएं अपने 30 जनवरे की दिन समझना इस चीज को एक बार नहीं दो बार वीडi kosi को देखना तब आपको आतिमकर बिट जाय तो अच्छा है समझ जीएगा इस चीज को लुइस ब्रेल दिवस केसे ब्रेल लिपी कोच करी एसे चलते हैं जिनके आखे नहीं होती तो चार जनवरी हो गया फिर बात करी नो जनवरी की दिन भारती नो प्रवासी भारती नो प्रवासी भारती ठीक दस यहने की हिंदी दस बस याद रखलो हिंदी बारा के दिन स्वामी व्यकानन जी का जन्म दियोस आता है उन्हीं के उपलक्ष में राष्टी युव दियोस मनाते हैं थल सेना 15 जनवरी हो गया आपका भारत परेटन दिवस 25 जनवरी याने घूमने जाते हैं एक दिन पहले 26 जनवरी के 26 6 जनवरी महां डिno 4 जनवरी को कोई न कोई रोग इंक है क गुलाब का फूल तो गुलाब दिवसकव हो गया बारा जनवरी बारा जनवर की दिन गुलाब हो गया 12 से फिर दो एक दिन बाट कि आगया वेलेंटायंटे चौधा हो गया ठीक अब वेलेंटाइड जैसे माना रहते भी है उसी दो-तीन दिन बाद वापस मिले तो वापस मिले तो भी है 21 फरवरी आगा 21 फरवरी की दिन हमारी माता जी ने देख लिया। किसने देखा माता जी ने देखा अब माता ने मैं ने देख लिया तो ममने here देख लिया तो प्ला अपनी हिंशुद दिंदि भाईषा में देर प से मैं बोलेंगा बोलोंगी तो अंतरास्ती डिएल पर बात पना पहुंच गई केंदरी उत्पास शुल्क दिवस अब 21 को बोल दिया अब 21 को बोल दिया तो यहां से रवाना होगा बालक बोलेगा आप छोड़ो सब काम पड़ाई पर ध्यान दो चलो वापस जाना है वहाँ ठीक है कोचिंग गया तो कोचिंग गया विए 24 तारिक के दिन बालक अब 24 तारि जैसे 22 तारिक को उसका शुल्क लगा उसने सोचा कब तो साइंटिस्ट बनना इस बना दको क्या बनना यहसा कंबरेट ना इसमूरियोंते अंतराष्टी फिर केंद्री उत्पास शुल के दिवस 24 के दिन और राष्टी विज्ञान दिवस आपका 28 फरवरी यह जनवरी फरवरी महा के दिवस इसको एक से दो बार पढ़िएगा और इन दिवसों को आप क्या करना बुक में आपके पास नोट्स भी आपको दिख रहे हैं इसको नोट करना और एक बार अच्छे से मनसे याद करना इस चीज को ठीक है क्योंकि एक दिवस फक्का आता है आपको दिवस में पूरे ब और धन्यवासांतियों अच्छे से मेनद कीजिए अब आप इसका स्क्रीन शोट ले सकते हैं दोस्तों धन्यवासांतियों